भाभी हुई देवर की दीवानी। इस कहानी में कौन कौन है? जानकी देवी, अर्जुन और महेंद्र की माँ, शोभा, महेंद्र की पत्नी, अर्जुन, शोभा का देवर, उर्वशी, शोभा की सहेली। कहानी शुरू करते हैं। जानकी देवी लंच के समय अर्जुन, महेंद्र, आजा बेटा खाना लग चुका है। पता नहीं दोनों भाई आपस में क्या इतनी बातें कर रहे हैं। इतने दिनों के बाद मिले हैं ना, लगता है आज ही सब कुछ पूरा कर लेंगे। अर्जुन और महेंद्र दोनों लंच करने के लिए इकट्ठा होते हैं। अर्जुन, क्या बनाया है माँ खाने में? जानकी देवी, आज तुम दोनों की पसंद का दाल, चावल और गोभी की सब्जी बनाई है मैंने। महेंद्र, वाह माँ। अर्जुन, अरे क्या वाह। अर्जुन, माँ, इतना हैवी कौन खाता है रात को? और वैसे भी गोभी की सब्जी रात को नहीं खाते। वो दिन गए जब मैं ये सब खाता होता था रात को। जानकी देवी, तुम्हारे लिए कुछ और बना लाती हूँ फिर। अर्जुन, नहीं एक काम करो, मुझे एक कटोरी दाल और बस रोटी दे दो एक। जानकी देवी, ठीक है। जानकी देवी, बहू, दे दे जरा। तभी महेंद्र अपने हाथ से गोभी की सब्जी अपनी प्लेट में रखना लगता है। शोभा, एक मिनट, ये सब नहीं, आज से आप भी अर्जुन की तरह डाइट फॉलो करोगे ताकि आप भी फिट रहें। अरे, आपको भी आपके छोटे भाई की तरह सेहत का ध्यान रखना चाहिए और ये मोटापा कम करना चाहिए। महेंद्र, अरे, पर अर्जुन को तो नौकरी करनी है ना, मुझे कौन सी नौकरी करनी है? बाबूजी के साथ कपड़े की दुकान संभालता हूँ। इसे तो शर्म आती है बाबूजी की दुकान पर बैठने में। शोभा, तो क्या बिजनेसमैन फिट और हेल्थी नहीं रहते? शोभा, अर्जुन, मुझे तुम्हारी हेल्प चाहिए ताकि कल से ना मैं इनका डाइट चार्ट बनवा सकूं और उसे फॉलो भी करवा सकूं। और हाँ, कल से ना इनका एक्सरसाइज शुरू करना है बस। अर्जुन, हाँ भाभी। अर्जुन, टेंशन ना लो ना, आपका पर्सनल फिटनेस ट्रेनर आया आपके पास। जानकी देवी, अरे लेकिन बहू वो इतनी जल्दी फिट कैसे होगा, मुझे बता। हाँ। शोभा, अरे मम्मी जी, मैं कहाँ कह रही हूँ कि रातों रात फिट हो जाएं, लेकिन ट्रेनिंग तो शुरू कर देनी चाहिए ना, है ना? शोभा, इसलिए आपकी ट्रेनिंग आज से शुरू और आप भी अर्जुन की तरह दाल और रोटी खाओ, ठीक है? चलो, नहीं मैं कुछ नहीं सुनूंगी, ये लो। महेंद्र, अरे नहीं, बस एक ही रोटी मिलेगी। शोभा, खाओ। महेंद्र उदासी के साथ, हाँ खा रहा हूँ। डिनर करने के बाद सभी अपने अपने रूम में चले जाते हैं। अर्जुन अकेले में थकान लग रही है यार, क्यों न अपने लिए कुछ किया जाए। तभी अर्जुन अपनी जेब से एक थैली निकलता है और उसकी खुशबू सूंघने लगता है। वह थैली कोई मामूली थैली नहीं होती बल्कि उसमें ड्रग्स होता है। उसे सूंघने के बाद अर्जुन बिस्तर पर बेहोशी की हालत में सो जाता है। अगली सुबह शोभा और अर्जुन महेंद्र को पढ़कर उसे एक्सरसाइज शुरू करने के लिए कर कहते हैं। वे दोनों उसे पढ़कर ट्रेडमिल पर चढ़ा देते हैं। महेंद्र अपने भारी भरकम शरीर की वजह से ट्रेडमिल पर चढ़ने से डर रहा था। अर्जुन से हौसला देता है और ट्रेडमिल स्टार्ट कर देता है। महेंद्र, मुझसे नहीं होगा। शोभा, अरे सब होगा, चलो मैं कह रही हूं ना। महेंद्र ट्रेडमिल से डर की वजह से उतर जाता है लेकिन अर्जुन फिर से उसे ट्रेडमिल पर चढ़ा देता है।
अर्जुन, चलो, अरे होगा भैया, चलो ना, ये सबसे इजी सबसे बेसिक वर्कआउट है। महेंद्र, नहीं देख, मुझे डर लग रहा है। अर्जुन, मैं हूं ना आपके साथ, भरोसा रखो। महेंद्र, देख। शोभा, अरे कुछ नहीं होगा, देखो धीरे धीरे आपको आदत हो जाएगी, उसके बाद हम एक्सरसाइज बढ़ाएंगे ताकि आप बहुत जल्दी दुबले पतले और स्मार्ट हो जाओ, अर्जुन की तरह, है ना। अर्जुन, भाभी दो की स्पीड है। शोभा, अरे हो जाएगा, बड़ा दो स्पीड। तभी वहां जानकी देवी आ जाती है। जानकी देवी, अरे बहू, ये क्या कर रही हो तुम? तुम देवर भाभी मिलकर उसे क्यों परेशान कर रहे हो? शोभा, मम्मी जी आप टेंशन मत लो, यह आपके बेटे को स्मार्ट बनाने का तरीका है। जानकी देवी, वो थक जाएगा। शोभा, कुछ नहीं होगा, हम हैं ना, आप टेंशन मत लो। शोभा, चलो चलो चलो, स्पीड बढ़ाओ, चलो, वेरी गुड वेरी गुड, भागो भागो और भागो। अर्जुन, देखो मैंने हाथ पकड़ा हुआ है ना, कुछ भी नहीं होता, कुछ भी नहीं। तभी महेंद्र हौंफते हुए ट्रेडमिल को बंद कर देता है। अर्जुन, अरे रोक क्यों रहे हो? प्रश्नवाचक चिन्ह। महेंद्र, बस बस बस। अर्जुन, भैया दो मिनट भी नहीं हुआ है गिनती के यार। शोभा, अरे इतने जल्दी कैसे थक सकते हो आप? महेंद्र, मुझे चक्कर आ रहे हैं। अर्जुन, अरे भैया गिनती के दो मिनट भी नहीं हुए। शोभा, चलो उठो, चलो चलो चलो। अर्जुन, अच्छा भाभी एक काम करते हैं, भैया को ना बाहर लेके जाता हूँ एक्सरसाइज कराने। शोभा, चलो गुड आइडिया। महेंद्र, नहीं अब और नहीं। Arjun, come on come on भैया, ऐसे नहीं, रुको रुको रुको, ये नीचे करो, अभी नीचे जाओ, बढ़िया बढ़िया, वेरी गुड भैया, सिर्फ चार और हैं, सिर्फ चार और, चलो चलो। महेंद्र, अब और नहीं होगा मुझसे। अर्जुन, अरे भैया दो और रह गए हैं, दो से क्या होगा, करो ना। एक्सरसाइज खत्म हो जाती है। अर्जुन और शोभा महेंद्र को पकड़कर अंदर ले जाते हैं। अर्जुन, आराम से, मजा आया कि नहीं आया बताओ। महेंद्र, मजा नहीं आया यार। अर्जुन, दो कदम चलना है और आ जाओ। शोभा, बैठ जाओ वहां पे। अर्जुन, यार भैया आप ना बिल्कुल वर्कआउट नहीं करते हो। शोभा, हाँ हाँ, ऐसे चलता रहा तो कैसे फिट होंगे बताओ। महेंद्र, मुझे थोड़ा ठंडा पानी दे दो। शोभा, कोई ठंडा पानी नहीं मिलेगा आपको, only hot water with lemon, समझ गए, ताकि आपका फैट बर्न हो जाए। महेंद्र, मुझे ये सब नहीं करना है। शोभा, आपको नहीं करना है लेकिन मुझे तो करना है ना। मैं चाहती हूँ कि आप दुबले पतले हो जाओ, स्मार्ट हो जाओ, समझ गए। अर्जुन, होंगे होंगे, फिट होंगे भाभी, मैं फ्रेश होकर आता हूँ। अच्छा सुबह वो कबाड़ में टॉवल नहीं था, आपने देखा क्या कहीं पे? शोभा, हाँ वो मैंने कल धोकर रखा था, तुम जाओ मैं लेकर आती हूँ। महेंद्र शोभा के जाने के बाद, शोभा मैं तुम्हारे लिए कुछ भी करूंगा, लेकिन भगवान ने मुझे ऐसा बनाया है तो अब मैं क्या करूं। उधर अर्जुन नहाने जा रहा था इसलिए उसने अपने सारे कपड़े उतार दिए थे।
वह अब सिर्फ अंडरवियर में था। तभी शोभा अर्जुन के कमरे में टॉवल लेकर पीछे से आती है। वह अर्जुन के सुडौल शरीर को देखकर मदहोश हो जाती है और उसे छूने की कोशिश करती है। अर्जुन, क्या हुआ भाभी? शोभा घबराते हुए वो टॉवल। सुबह तुरंत वहां से भाग जाती है। अगले दिन अर्जुन, अरे भैया आओ ना, किधर रह गए, लेट हो रहा हूं मैं यार। शोभा भागकर आते हुए अर्जुन, अर्जुन ये लो तुम अपना मोबाइल अंदर ही भूल गए थे। अर्जुन, thanks भाभी, भैया कहाँ रह गए? शोभा, बस आ रहे होंगे, तुम्हें तो पता है ना तुम्हारे भैया कितने ढीले हैं। अर्जुन, इनके लेट के चक्कर में ना मैं लेट हो जाऊंगा। तभी शोभा की सहेली स्कूटी चलते हुए शोभा के सामने से निकलती है। जब वह शोभा को देखती है तो वह अचानक ब्रेक मारती है और स्कूटी से उतरती है। उर्वशी, शोभा, शोभा, उर्वशी, उर्वशी, तुम यहाँ क्या कर रही हो? शोभा, अरे ये तो मेरी मदर इन लॉ का घर है, लेकिन तुम तुम यहाँ कैसे हो? उर्वशी, मैं मार्केट जा रही थी, तुमको देखा तो रुक गई, तुमने शादी कर ली? शोभा, जी हाँ। उर्वशी, जीजा जी कहाँ है? अभी तक महेंद्र गाड़ी के पास नहीं पहुंचा था। उर्वशी अर्जुन को शोभा का पति समझने लगती है। उर्वशी, अच्छा ये है हमारे जीजा जी। हेलो जीजा जी। उर्वशी, बहुत ही स्मार्ट हस्बैंड ढूंढा है। तब तक महेंद्र वहां पहुंच जाता है। उर्वशी, और और ये कौन है? शोभा महेंद्र से नजर बचाते हुए, ये ये इनके बड़े भाई हैं। उर्वशी, ओह हेलो भैया। महेंद्र, हेलो। शोभा, अरे तुम आओ ना अंदर। उर्वशी, नहीं नहीं, फिर कभी, आज शाम को ही मैं दिल्ली जा रही हूँ, मेरे हस्बैंड का वहीं ट्रांसफर हो गया है आज। कभी नेक्स्ट टाइम जब भी आऊंगी तुमसे मिलकर जरूर जाऊंगी। शोभा, पक्का। उर्वशी, पक्का। उर्वशी, जीजा जी मेरी सहेली का ख्याल रखना, चलो बाय। या बाय। उर्वशी स्कूटी लेकर निकल जाती है। अर्जुन, भैया चलो ना चलते हैं। महेंद्र, तू चला जा, मैं बाद में डॉक्टर के पास चला जाऊंगा। अर्जुन, अरे अभी तो आप रेडी थे ना। महेंद्र, तू चला जाना, मैं बाद में चला जाऊंगा ना यार। अर्जुन, चलो ठीक है, जा रहा हूँ। अर्जुन के जाने के बाद महेंद्र, एक बात बताओ, तुम्हारी फ्रेंड ने अर्जुन को तुम्हारा हस्बैंड बोला, तुमने कुछ बोला क्यों नहीं? शोभा, क्योंकि उसका पति बहुत स्मार्ट दिखता है और मैं नहीं चाहती थी कि आप उससे मिले। अगर उसे पता चल जाता है कि मेरा पति ऐसा दिखता है तो उसकी नज़रों में मेरी क्या इज्जत रह जाती। अब वैसे भी वो दिल्ली जा रही है, पता नहीं कब आएगी, तब का तब देख लेंगे। महेंद्र वहां से सीधा डॉक्टर के पास जाता है। डॉक्टर, बीपी बहुत बड़ा हुआ है, कोलेस्ट्रॉल भी बहुत बड़ा हुआ है, इसका सीधा असर तुम्हारे हार्ट पर पड़ सकता है। देखो महेंद्र, तुम्हें अपने खाने पीने का बहुत ध्यान रखना होगा और कम से कम छह माइनस सात घंटे गहरी नींद की जरूरत है तुम्हें। महेंद्र, नींद नहीं आती डॉक्टर साहब। डॉक्टर, देखो महेंद्र, टेंशन मत लो और ऐसा कोई काम मत करो कि जिससे तुम्हारी टेंशन बढ़ जाए। मैं तुम्हें कुछ दवाइयां लिख के देता हूँ। ये क्राइम की कहानी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट में हमें जरूर बताएं।